क्या राहुल जी डरो मत कहते कहते अमेठी से लडो मत एक बात तो कॉंगर्श पार्टी और राहुल गांधी ने स्विकार ली है कि अमेठी जिसे वो अपना पॉकेट बरो फैमिली बैस्चिन ये सब मानते थे आज राहुल गांधी ने अमेठी को सरेंडर कर दिया आज राहुल गांधी अमेठी में जाने से डरते हैं क्योंकि उन्हें भी पता है कि जो उनका परिवार 50 वर्शों में नहीं कर पाया वो पांच वर्षों में स्मृती जी, योगी जी और मोदी जी ने अमेठी के लोगों के लिए किया और इसलिए अमेठी जाने की हिम्मत कॉंग्रिस के प्रथम परिवार में नहीं है और अब देखे न, वायनार्ड की जनता के साथ भी धोका करना चाहरा है मतलब अमेठी ने रिजेक्ट किया, तो वायनार्ड का इस्तमाल किया अब वायनार्ड रिजेक्ट करने वाला है, तो राय बरेली के लोगों का इस्तमाल करना परंतु ये वायनार्ड के साथ जो धोका करने वाले हैं, राय बरेली के लोग वो भी समझ चुके हैं और राय बरेली के लोग कोई ऐसे व्यक्ति को अपना सांसत नहीं बनाएंगे जो उनके बीच ही ना रहता हो जो विदेश में जादा रहता हो तो इसलिए आज उत्तर प्रदेश में 80 में से 80 सी भरतेजनता पार्टी एंडिये जीतने वाली है और देश में एंडिये 400 पार होन वीडिया वालों ने पूछा और बताया कि आपका नाम अमेठी के लिए आया है तो जिस प्रकार से चौके उनकी जो प्रतिक्रिया स्वावावी ग्रूप से निकली उसी से पता चल जाता है कि उन्हें भी पता है कि कई ना कई केल शर्मा जी को तो कॉंग्रस पार्टी ने एक बली का बखरा जिसे कहते हैं एक मुहावरा है कि उनको तो स्केपगोड बनाकर भेज दिया है क्यूंकि कॉंग्रस के प्रत्म परिवार में अमेठी जाने की इम्मत नहीं है आज सब कुछ स्पष्ट है कि कॉंग्रस पार्टी हार मान चुकी है